दोस्तों, भारत में लगातार कोविड नाइन्टीन के केस बढ़ते जा रहे हैं। अगर मैं रोज़ की बात करूं तो रोज़ 50 से 60 हज़ार लोग कोविड नाइन्टीन के केस से संक्रमित हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोविड नाइन्टीन के चार प्रमुख टेस्ट के बारे में, ये कैसे किए जाते हैं, इसकी शुद्धता कितनी होती है। मैं आपको इसके बारे में सब डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लास्ट तक ज़रूर देखिए। सबसे पहला जो टेस्ट होता है वो होता है R T P C R test. अब ये क्या होता है, ये कोविड नाइन्टीन का टेस्ट करने का एक तरीका होता है। इसमें टेस्ट कैसे किया जाता है, इसमें नाक और गले से लार को एक बॉक्स में रखा जाता है और वहाँ से उसे लैब में ले जाया जाता है। अब रिज़ल्ट आने में कितना समय लगता है, मैं बात करूँ रिज़ल्ट आने में तो 12 से 16 घंटे लग जाते हैं। अब आपका क्वेश्चन होगा इसकी शुद्धता या Accuracy कितनी होती है। मैं आपको चार टेस्ट के बारे में बता रहा हूँ, तो इसमें से किसी भी टेस्ट में आपको 100% शुद्धता देखने को नहीं मिलती। अगर मैं इस टेस्ट की बात करूँ तो 60% इसमें शुद्धता देखने को मिलती है। फिर भी जो कोविड नाइन्टीन के बाद टेस्ट नेगेटिव आता है तो इसका जो है फिर से टेस्ट किए जाते हैं। इसके बाद जो सेकंड टेस्ट है वो है रैपिड एंटीजन टेस्ट, जिसका नाम आप सबसे ज़्यादा सुने होंगे। रैपिड नाम से स्पष्ट है, यानी कि ये जल्दी से टेस्ट करके आपको दे देता है। तो ये कोविड नाइन्टीन का जांच करने का उसके बाद टेस्ट किया जाता है। रैपिड नाम से ही स्पष्ट है, पहले मैं आपको बताया था, इसमें आपको 20 से 25 मिनट के अंदर रिजल्ट देखने को मिलता है। अब आपका क्वेश्चन होगा इसकी Accuracy यानी कि शुद्धता कितनी होती है। अगर टेस्ट पॉजिटिव है इसका मतलब विश्वसनीयता 100%, मगर 30 से 40% मामलों में नेगेटिव रह जाते हैं, तो इसके लिए R T P C R test किया जाता है। इसके बाद आता है truenat test. अब ये क्या होता है, तो ये टेस्ट से पहले यानी कि कोविड नाइन्टीन टेस्ट से पहले ये जो टेस्ट है वो किसके लिए यूज़ होता था उसके बारे में जान लेते हैं। तो ये जो है टीबी और एचआईवी संक्रमण की जांच करने के लिए इसका जो ये टेस्ट है truenat test, इसका यूज़ किया जाता था। अब इसके जगह में कोविड नाइन्टीन के मामलों में भी इसका जो टेस्ट है वो किया जाता है। तो ये कैसे होता है, तो ये जो है नाक और गले से जो लार है उसको बॉक्स में रखा जाता है और चेक किया जाता है। इसके साथ ही इसमें आपको डीएनए और आरएनए की भी जांच की जाती है। अब आपका क्वेश्चन होगा रिजल्ट आने में कितना समय लगता है, तो लगभग इसमें 3 से 3.5 घंटे लग जाते हैं। इसकी शुद्धता के बारे में बात कर लेते हैं तो 60 से 70% जो मरीज है वो कोविड नाइन्टीन के संभावना को बताता है, लेकिन नेगेटिव भी हो जाते हैं। तो इसके लिए कुछ लोग 2 से 3 बार टेस्ट कराते हैं। अब बात करते हैं antibody test के बारे में। antibody test क्या होता है, तो antibody test जैसा कि आप जानते हैं किसी को कोविड पॉजिटिव आ गया और पॉजिटिव आने के बाद उसे हॉस्पिटलाइज किया जाता है, उसके बाद उसे दवाई दिया जाता है, उसके बाद उसका जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव होता है। नेगेटिव होने के बाद उसके शरीर में एक एंटीबॉडी हो जाता है, उसके जो ब्लड होते हैं उसमें जो है लड़ने की ताकत होती है। तो उसका जो टेस्ट किया जाता है उसे उस ब्लड को निकाला जाता है और उस ब्लड को निकालने के बाद जो पॉजिटिव है, कोविड पॉजिटिव होते हैं, उनके शरीर में इसे इंजेक्शन के माध्यम से या किसी भी माध्यम से डाला जाता है, जिससे उनके शरीर में भी वो लड़ने की क्षमता हो जाती है। तो ये चार प्रमुख टेस्ट है जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। Thank you.